नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में एक बड़ा यूनिक सा चीज हम लोग अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे। जी हाँ, ये है एक टीवी cum monitor. तो बेसिकली ये है LG का 32 inch IPS LED monitor, पर इसको आप एज अ टीवी भी यूज कर सकते हो और टीवी में जो जो फीचर्स रहता है वो सब भी इसमें दिया गया है। जैसे कि आपको इसमें मिल जाता है एक Remote Control बटन, आप इसे वॉल माउंट भी कर सकते हो जैसे आप अपने टीवी को करते हो। तो इस LG के Monitor को आप स्मार्ट टीवी में भी कन्वर्ट कर सकते हो, कोई भी फायर टीवी या एंड्रॉयड बॉक्स को लगा के, और इसमें आप अपने सेट टॉप बॉक्स को भी लगा के टीवी का आनंद उठा सकते हो। ये टीवी काफ़ी स्पेशल है क्योंकि नॉर्मली जब भी आप 32 इंच की टीवी देखने जाते हो तो आपको नॉर्मली HD TVs मिलता है, पर ये जो Monitor है ये completely IPS LED full HD monitor है। अगर आप 32 इंच में टीवी खरीदने जाते हो तो आपको जो है पहले तो IPS screen नहीं मिलता है, दूसरा है कि आपको जो है फुल HD का रेजोल्यूशन नहीं मिलता है। पर ये वाला जो मॉडल है इसे आप एज अ टीवी भी इस्तेमाल कर सकते हो और अगर आपको एक अच्छा Monitor की तरह इसको इस्तेमाल करना है तो भी आप इसे कर सकते हो। और अगर आप अपने टीवी में गेमिंग करना है तो भी आप इसे बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल कर सकेंगे। एक और चीज़ जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मैं एक और कारण आपको दूंगा कि क्यों आपको एक नॉर्मल 32 इंच टीवी लेने की बजाय आपको ये वाला जो है फुल HD monitor लेना है, कि नॉर्मली आपको कोई भी टीवी आप लीजिए जो 32 इंच HD TV है, पहले तो वो है HD TV आपको मिलेगा, और दूसरा जो सबसे बड़ा चीज़ है वारंटी आपको सिर्फ 1 साल का मिलता है। पर यहाँ पे आपको फुल HD मिलता है और उसके साथ साथ आपको 3 साल का वारंटी मिलता है LG की तरफ से, जो कि एक यूनिक एडवांटेज है इस टीवी का। तो अगर आप एक ऐसा टीवी खरीदते हो जो कि आप टीवी के तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो और जो है आप Monitor की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो क्यों ना आप यही वाला ले। चलिए, ये जो LG का 32 inch IPS LED monitor cum TV है इसको हम लोग करते हैं अनबॉक्सिंग और फिर बताएंगे इसके बारे में बाकी सारे फीचर्स। तो चलिए फटाफट से हम लोग इस टीवी cum monitor को करते हैं अनबॉक्स और दिखाते हैं आपको इस के अंदर आपको क्या क्या चीज़ जो है मिल जाता है। तो हमने खोल लिया है, यहाँ पे जो है ये सारा चीज़ आप देख सकते हो। यहाँ पे जो अगर मैं इस तरफ इसको लेके जाऊँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो Monitor का स्टैंड है, आपको इसको जो है फिक्स करना है। सारा चीज़ें जो है इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें जो है इसका चार्जर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जो पावर कनेक्शन जो इस Monitor को मिलता है, और इसमें आपको एक HDMI cable भी देखने को मिलता है।
यहाँ पे जो है आप इसका रिमोट देख सकते हो, एक फुल फ्लेजेड जो टीवी के रिमोट होते हैं वैसे रिमोट आपको देखने को मिल जाता है इस Monitor में। और यहाँ पे जो है चार्जिंग का जो केबल है वो दिया गया है और यहाँ पे दो बैटरीज भी आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे कुछ यूजर मैनुअल्स यहाँ पे दिया गया है कि ऐसे आपको टीवी को इंस्टॉल करना है। यहाँ पे जैसे मैं बोला कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इसका जो स्टैंड, और ये दोनों को हम लोग जो है फिट करेंगे और फिर जो है जो Monitor का स्क्रीन है ये इसके ऊपर आएगा। तो हम लोग ने निकाल लिया है इस थर्मोकॉल के नीचे, ये पूरा Monitor यहाँ पे था। तो थर्मोकॉल को निकालने के बाद ऐसा आपको देखने को मिलता है Monitor का पीछे का सेक्शन। तो इसको फटाफट से जो है हम लोग इस स्टैंड के साथ कनेक्ट करके इसको जो है इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने स्टैंड को यहाँ पे लगा लिया है, आप देख सकते हो Monitor का जो नीचे वाला हिस्सा है उसके साथ। अभी इसको जो है हमको ठीक से टेबल पे खड़ा करना है, आप चाहे तो वॉल माउंट भी कर सकते हो। तो हम लोग ने टीवी को इंस्टॉल कर दिया है। यहाँ पे हम लोग इसकी जो पीछे की पोर्ट्स दिया गया है वो देख लेते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है एक ऑडियो इन पोर्ट और एक ऑडियो आउट पोर्ट, जहाँ पे आप हेडफोन लगा सकते हो। और इसके नीचे आपको मिल जाता है एक VGA port और नीचे आपको मिलता है दो HDMI port और एक USB port. तो अभी देख लेते हैं इस टीवी में क्या क्या सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर मैं पिक्चर मोड की बात करूँ तो विविड, स्टैंडर्ड, सिनेमा, स्पोर्ट्स और गेम, यहाँ पे 5 टाइप की पिक्चर मोड्स आपको मिल जाता है जो कि आप एडजस्ट कर सकते हो। उसके अकॉर्डिंग जो है बैकलाइट, कॉन्ट्रास्ट, ब्राइटनेस, शार्पनेस और कलर्स भी आप जो है खुद इंडिविजुअली जो है चेंज कर सकते हो जो कस्टम मोड है वहां पे जाके। जैसे मैं अगर यहाँ पे जो है विविड मोड में रहता हूँ तो बैकलाइट 100, कॉन्ट्रास्ट 100 और बाकी सारे जो आप देख सकते हो ये इस रेंज पे है। वैसे ही अगर मैं यहाँ पे साउंड की बात करूँ तो यहाँ पे ऑटो वॉल्यूम का ऑप्शन मिलता है, बैलेंस का ऑप्शन मिलता है, आप साउंड को बैलेंस कर सकते हो दोनों स्पीकर से। साउंड मोड में भी आपको यहाँ पे 5 टाइप्स मिल जाते हैं और यहाँ पे आप जो है बास और ट्रेबल को जो है एडजस्ट कर सकते हो अपने जो रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अगर मैं यहाँ पे क्लॉक की बात तो यहाँ पे आपको एक स्लीप टाइमर भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पे मेनू लैंग्वेजेस है, यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन भी आपको दिया जाता है। इस सिस्टम को आप लॉक भी कर सकते हो और पासवर्ड भी इसे डाल सकते हो ताकि कोई ना इस Monitor को खोल सके। यहाँ पे फोटो लिस्ट, म्यूजिक लिस्ट भी आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप फोटोज और म्यूजिक जो है यहाँ पे रख सकते हो।
अगर मैं यहाँ पे गेम्स की बात करूँ तो इनबिल्ट यहाँ पे आपको 3 गेम्स मिल जाता है जो कि आप देख सकते हो और इसको जो है एंजॉय भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको एस्पेक्ट रेशियो चेंज करने का ऑप्शन भी दिया जाता है और एनर्जी सेविंग मोड भी दिया जाता है, तो उसे भी आप एडजस्ट कर सकते हो। तो अभी हम लोग इस टीवी का monitor का जो है साउंड लेवल चेक कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं इसका साउंड कितना बढ़िया आपको देखने को मिल जाता है। और अभी जो है एक वीडियो में यहाँ पे प्ले करके आपको दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले कि इसका जो फुल HD resolution का IPS display है वो कितना बढ़िया है, कितना एक्यूरेट आपको कलर सैचुरेशन यहाँ पे मिल जाता है इस monitor cum TV में। यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पे कॉर्नर से भी देखूँ तो इसका जो व्यूइंग एंगल है काफ़ी बढ़िया है। मुझे कॉर्नर से भी काफ़ी अच्छा क्लैरिटी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ऐसा क्लैरिटी आपको बाकी कोई भी monitor या कोई भी टीवी जो 32 इंच में आता है इसमें आपको नहीं मिलता है। अगर मैं बात करूँ इसकी कलर और कॉन्ट्रास्ट की तो यहाँ पे आपको डीप ब्लैक्स मिल जाते हैं। तो अगर मैं इस टीवी की स्पेसिफिकेशन की बात करूँ, ये एक IPS full HD monitor है जिसका कि एस्पेक्ट रेशियो आपको मिल जाता है 16:9 का। और इस monitor का जो सबसे अच्छा एक और ख़ास बात मुझे लगा कि आप जो है दो शोज एक ही साथ देख सकते हो इसमें। अगर आपको कोई सीरियल या ड्रामा देखना है और उसके साथ साथ कोई मैच चल रहा है तो उसका भी आनंद लेना है तो वो भी आप सिंगल टाइम पे एक सिंगल स्क्रीन पे जो है देख सकते हो। और अगर आपको कोई ऑफिस का काम करना है और उसके साथ साथ आपको एक वीडियो भी देखना है कहीं यूट्यूब पे भी कर सकोगे इस टीवी cum monitor में। अगर मैं इसकी कलर एक्यूरेसी की बात करूँ तो ये बहुत ही बढ़िया है। ये एक फुल HD वाला स्क्रीन आपको देखने को मिल जाता है और क्योंकि इसमें IPS screen दिया गया है तो इसमें आपको काफी वाइड व्यूइंग एंगल्स भी देखने को मिल जाता है। स्पीकर्स की बात करूं तो यहाँ पे आपको दो स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिल जाता है 5 वाट का, तो कुल मिला के 10 वाट का स्पीकर्स आपको यहाँ पे मिल जाता है। और इस monitor cum tv का जो इनपुट लैग है वो भी काफी बढ़िया है, तो गेमिंग के लिए ये बहुत ही बढ़िया monitor cum tv है। और सबसे खास बात, इस monitor को जो है आप वॉल माउंट भी कर सकते हो और पूरी तरीके से जो है आप टीवी और monitor का आनंद उठा सकते हो। इस monitor को आप नॉर्मली एज अ monitor भी इस्तेमाल कर सकते हो, सारे फीचर्स इसमें दिया गया है, अपने CPU के साथ ऐड कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास लैपटॉप है, लैपटॉप का कंटेंट अगर आप बड़े स्क्रीन पे देखना चाहते हो तो वो भी आप जो है इसे देख सकते हो। तो अगर आपको इस monitor cum TV को एज अ स्मार्ट टीवी इस्तेमाल करना है तो आप इस टीवी की HDMI port में Fire TV stick, Mi TV stick या फिर कोई भी एंड्रॉयड बॉक्स को कनेक्ट कर सकते हो और उसके बाद जो है ये कम्प्लीटली स्मार्ट टीवी में जो है बदल जाता है। अगर आपको सेट टॉप बॉक्स भी लगाना है तो वो भी आप इसकी HDMI port पे डाल सकते हो। इसमें आपको एक हेडफोन जैक भी देखने को मिल जाता है। अगर आपको जो है हेडफोन लगा के गेमिंग करना है या फिर कोई कंटेंट देखना है वो भी आप जो है इसमें कर सकोगे। इसमें इसके साथ साथ एनड्राइव भी लगा सकते हो क्योंकि इसमें USB ports भी दिया गया है। तो अगर मैं इस monitor cum TV की प्राइस की बात करूं तो ये आपको अराउंड 15,000 से 16,000 रुपए के बीच में मिल जाता है। तो अगर आपको ये वाला monitor cum TV लेना है तो मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका Best Buy Link दे के रखा है, वहां पे जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हो और इसको खरीद भी सकते हो। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।